हेई एवर्यवन वेलकम बेक तो माई चैनल और मेरे चैनल का नाम है वर्षा ब्यूटी के एर दिवा करती हूं आप सब अच्छे होंगे दोस्तो आज मैं आपसे एक साड़ी का दिभी शेयर करने जा रही हूं और ये साड़ी कैसे आप परचेस कर सकते हैं कैसे और भी जादा ब्यूटीफुल लग सकते हैं इस बार हॉली के मौके पर तो चलि दोस्तो देख लेते हैं और आगे पढ़ने से पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो स्वागत आपका मेरे चैनल पर और प्लीज काईस अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बटन इसे प्रे कर सकते हो order कर और गाइस इसमें आपको और भी beautiful shades मिल जाएंगे अपने accordingly और भी और जादा beautiful designs आपको इसमें मिल जाएंगे अलग अलग तरहांगे तो आप एक बर चेक जरूर कर लीजेगा दोस्तों और WhatsApp नमबर के द्वारा आप इनसे बात भी कर सकते हो और अगर आप और साडी की जो प्राइज है वो है 399 डूपीस यहां मुझे 399 डूपीस की मिली थी और वैसे आपको यहां पर और भी टाइप और वराइटी मिल जाएगी साडियों की और हर एक रेंच में आप यहां से साडी को purchase कर सकते हो तो एक बर चक जरूर कर लीजेगा जो पसकते हो यह पोँसरा सी साडी है इस वक यहां पर open कर ली गो तो आप देख सकते हो इस पर पूरा एक बैरेटिंग लुक आता है बिल्कुल वा बना रहिए यह जहनाई हैं दरम्स बने और भी उचार सकते हो जाएगी सरी्छ पूरा एक लुक तयार किया गया है पैट् तो आप देख सकते हो इसमें पूरी साडी में आपको नीचे बॉर्डर पर इस तरह से ये लुक मिल जाएगा जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखा रही हूँ साथ यसाथ दोस्तों एक चीज और बताना चाहती हूँ कि आप सोश्रे होगे कि यह साडी जो है आपको हैवी लग रही होगी लेकिन गाइस यह हैवी बिल्कुल भी नहीं है यह बिल्कुल लाइट वेट साडी है बहुत जादा हैवी नहीं है और इतने लाइट वेट में साडी यह बहुत ही अच्छा एक आउफिट माना जाता है और मेरे पास इस तरह पहले कोई साडी थी नहीं तो मुझे बहुत ही जादा अच्छा लगा इसका यह पूरा लुक का रहा है जो पूरा वैडिंग का लुग मुझे बहुत ही ज्यादा अट्रेक्ट कर रहा है आप इसे किसी भी शादी में, पार्टी में, सगाई में, किसी भी प्रकार की पूजा में पहन सकते हो और हाँ फ्रेंड्स आपको इसमें और भी कलर मिल जाएंगे तो आप अपने कोडिंग ली कोई भी कलर चूस कर सकते हो और जैसा कि अब अभी जानते हैं दोस्तों की होली का स तो अभी बहुत अच्छी चे उफ़र इसमें चल रही है तो आप एक बार उनसे वट्सअप के तवारा भी बात कर सकते हो ग्रीन और रेड कलर का इसका पल्लू है और रेड और गोल्डन कलर में इसकी जो पूरा एक पैटरन है वो तयार किया गया है पल्लू पर कुछ इस तरह से काम किया गया है जैसा कि आप देख सकते हो और सबसे चीबात मुझे यह लगे गाइस कि आप इसके पल्लू पर टैजल भी देख सकते हो हैं यह देखे। टैजल भी लगे हुई हैं यह चीछ मुझे बहुत ही यूनिक लगी है जो कि और साड्यों से इसे अलग करती है तो आप देख सकते हो अब इसमें Is tarh के टैजल्स, इरिंग्स भी पहन सकते हो, जूल्डरी के अगर बात करूँ, तो इसमें आप ग्रीन कलर की जूल्डरी पहन के देखे गाइस, बहुत ही प्यारी लगेगी, कोंट्रास्ट करके भी आप इसकी ब्लाउस को, और इस पुरी साड़ी को जो एक लुक है, वो क्रियेट कर सकते हो, तो बहुत इचे लुक आएगा गाइस, यह देखे, कितना प्यारा इसका पल्लू है, मैं आपको सारा एक डिजाइन दिखा देती हूँ, यह देखे, यह कि आपको और कलर ओप्शन भी मिल जाएंगे, तो आप एक बर ट्राइ जरूर कर लीजेगा गाइस, और जैसा कि दोस्तों आप जानते ही है, कि पूजा की किसी भी कारिक्रम में लाल रंग को बहुत ही शुप माना जाता है, लाल रंग बहुत ही शुप होता है, और इस साड किसी भी प्रकार की पूजा में आप इसे डेफिनिटली जरूर ट्राइ कीजेगा, पूजा के लिए खास्तों से बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, और फैबरिक के में अगर बात करूँ दोस्तों, तो सिल्क और कोटन मिक्स है ये, तो बहुत ही अच्छा एक फैबरिक है इसक आपको लग रहा होगा देखने में, कि ये बहुत ही है लेकिन ऐसा नहीं है गाईज, ये लाइट वेट साड़ी है, आप इसे इसली वियर कर सकते हो, इसली कर सकते हो, और दोस्तों, गिफ्टिंग के लिए भी बहुत ही बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, अगर आप इसे किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं, तो गिफ्टिंग के लिए भी बहुत ही बहतरी न उप्शन है, और साथ ही साथ दोस्तों, आपके इसके साथ एक ब्लाउस भी दिया गया है, जैसे कि आप साइट पर देख रहे हो, ये उपसूरत प्रिंट में ब्लाउस दिया गया है, ये देखि जो की सूरत में है, तो भई मैं तो इस बार होली पूजन पर इस साड़ी को पहनने वाली हूँ, आपके पहनने वाले हैं जुरू बताइएगा, और गाईस आप भी इस साड़ी को एक बर जुरू ट्राइ कीजिए, आप शूर आपको पसंद आएगी, और पसंद आए तो प अयथ नवांस मे, हपी होली.